नमस्कार, Rajya Sabha Television के खास प्रोग्राम Mahamahim Rajyapal में आपका स्वागत है। मैं हूं Rajesh Badal. अपने इस कार्यक्रम में हम आपकी मुलाकात हर सप्ताह किसी न किसी प्रदेश के राज्यपाल से कराते हैं और इस कड़ी में हम हैं आज Jaipur में। Jaipur जो Rajasthan की राजधानी है। Rajasthan की राज्यपाल श्रीमती Margaret Alva पिछले 40 बरस से सार्वजनिक जीवन में हैं। उनका विराट संसदीय अनुभव है। संसद की गरिमा और उसकी शानदार परंपराओं को बनाए रखने के लिए उन्होंने काफ़ी काम किया है, लेकिन फिलहाल उनकी यादों का कारवां चलता है Karnataka से। Karnataka के मैंगलोर में जन्मी Margaret Alva की पढ़ाई लिखाई बेंगलुरु में हुई। बीए के बाद उन्होंने कानून में भी स्नातक किया। कम समय में ही उन्होंने वकील के तौर पर खास पहचान बनाई। यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज बेंगलुरु ने उन्हें कानून में डॉक्टरेट की उपाधि प्रदान की। 1974 में 30 साल की उम्र में पहली बार वो Rajya Sabha के लिए चुनी गईं। चार बार Rajya Sabha और एक बार लोकसभा के सदस्य के रूप में Margaret Alva ने संसद की अनेक समितियों में अपनी भागीदारी निभाई। राजीव गांधी के मंत्रिमंडल में उन्होंने खेल और युवा मामलों के राज्य मंत्री और मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री के रूप में शानदार काम किया। इसके बाद उन्होंने कार्मिक, लोक शिकायत और संसदीय कार्य मंत्रालयों की जिम्मेदारी भी संभाली। महिला सशक्तिकरण संबंधी नीतियों को बनाने और उसे केंद्र और राज्यों में लागू कराने की प्रक्रिया में उन्होंने काफी काम किया। रंगभेद के खिलाफ मुहिम को समर्थन देने के लिए दक्षिण अफ्रीकी सरकार ने उन्हें अपने राष्ट्रीय सम्मान से नवाजा। 2009 में उन्होंने उत्तराखंड के राज्यपाल पद की जिम्मेदारी संभाली। ललित कला और चित्रकला में भी उनकी गहरी दिलचस्पी है। Rajya Sabha Television से बातचीत में Margaret Alva ने अपनी जिंदगी के अनेक दिलचस्प अनुभवों को साझा किया।
मेरा फर्स्ट इम्प्रेशन पॉलिटिकल लाइफ का कहूँ तो मेरे पिताजी डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट थे छोटे गांव में, गूटी, आंध्र प्रदेश में। तब तो पूरा मद्रास प्रेसिडेंसी थी, you know.
होता था।
हाँ, तो एक प्रेसिडेंसी में सब आंध्रा के, Karnataka के, तमिलनाडु के, केरल के एरियाज थे। तो नेहरू जी आ रहे थे पब्लिक मीटिंग के लिए, 52 का फर्स्ट इलेक्शन था, तो उन दिनों में टीवी वीवी कुछ नहीं था, तो पूरे लोग नेहरू जी आ रहे हैं आ रहे हैं करके बहुत बड़ा अनंतपुर में बहुत बड़ा मीटिंग था। तो my father was in charge of law and order, तो वो जा रहे थे सवेरे, तो हम बच्चों को ले गए। ऐसे मैंने आज तक मुझे वो याद है कि लोग चल के बैलगाड़ी में, साइकिल में बच्चों को लेते इस तरह से निकल रहे थे। जुलूस जो मैंने उन दिन देखा, कहाँ कहाँ से लोग पहुँच रहे थे। It was like a sea of people moving. और एक ही उद्देश्य था, नेहरू जी को देखना है।
आपने सोचा था कि आप वकील ही बनना चाहती हैं, आपने एडवोकेट?
<laughs> नहीं, देखिए, मेरे फैमिली में my grandfather was a famous lawyer in Mangalore. His I mean family में चार पांच प्रसिद्ध लॉयर्स थे। My father was a जज, was a lawyer. But I tell you, मैंने तो प्रैक्टिस किया, I was first class first in law मेरे पिताजी के साथ बेंगलुरु में, उसके बाद Delhi में। I never felt comfortable in the law courts, मैं सच्ची बोल रही हूँ।
लेकिन क्या ये एक एक्सीडेंट है कि आपकी शादी भी एक उनसे हुई जो
हाँ, my met my husband when I was in the university. हम दोनों स्टूडेंट मूवमेंट में थे। वो लॉयला कॉलेज में थे, मैं तो माउंट कार्मल में थी। तो we came to know each other when we were in the university. और एक्चुअली मैं तो एमए इंग्लिश के लिए एडमिशन लेके बैंगलोर के सेंट्रल कॉलेज में एक हफ्ता गई। तब उन्होंने मुझे लिखा कि एमए इंग्लिश करके क्या बनेगी, टीचर बनना चाहती हो, प्रोफेसर बनना चाहती हो, go to the law college, you will reach the top करके उन्होंने लिखा। तो मैंने चेंज किया from from English honours to law.
एक एडवोकेट से फिर आप politics में कैसे?
In fact I must tell you, जब मुझे पहले देवराज जी तब हमारे लीडर थे Karnataka में, हाँ, उन्होंने मुझे बुला के कहा कि तुमको तो महिला Congress का कन्वीनर बोलते थे, प्रेसिडेंट नहीं था, कन्वीनर बनाने को मुझे Delhi से बोला है, तो मैं आपको बना रहा हूँ।
देवराज अर्स।
मैंने बोला नहीं, मुझे तो फुल टाइम कुछ नहीं चाहिए, बच्चे छोटे हैं, मुझे घर को भी देखना पड़ता है, मैं आके मदद करूँगी। और बड़ी खुशी से घर जाके मेरे हस्बैंड को बोला कि मुझे तो ये पोस्ट दे रहे थे, मैंने ना बोला। ऐसी डांट पड़ी मुझे, बोले कि my parents in law went to jail, my mother went with a babe in arms, तुमको तो सब कुछ है, क्या दिक्कत है, you have to go and work for the party. तो वापस गई नेक्स्ट डे।
और महिला Congress की कन्वीनर बनी स्टेट लेवल में। उसके बाद तो इन्वॉल्वमेंट तो होना ही था।
आज करीब करीब 40 साल आपको पब्लिक लाइफ में होगा, पॉलिटिकल फील्ड में हुआ सक्रिय, आपको लगता है कुछ और करना बाकी है या आप भी कुछ और करना चाहती हैं, नया कुछ?
देखिए, मेरे जीवन में जो भी हुआ है वो ऊपर से हुआ है। You won't believe it, I have never asked for a post, I have never asked to be a governor. मैं घर में, मैं कभी, मुझे घर में, मैं ये तो आपको कहना चाहती हूँ, मुझे रिप वैन विंकल बोलते थे, क्योंकि मैं जहाँ भी बैठती थी ना, जब नींद आती थी मैं सो जाती थी, और रात को फैमिली प्रेयर्स होते थे, I would fall asleep. कहीं गए तो I would fall asleep. So they used to call me Rip Van Winkle, कुछ करती नहीं है, सोती है। तो मेरे जीवन में जो भी हुआ है, it has happened when I was asleep. You won't believe it. When I became, when I went to Rajya Sabha, मेरा नॉमिनेशन टिक्कर पे आया, मुझे रात को मैं सो रही थी घर में, किसने उठा के बोला कि तुम्हारा नाम आया है। मैंने बोला, I thought it was a practical joke. I said कैसे हो सकता है, मैंने अप्लाई भी नहीं किया है। बोले कि आप देख लीजिए, आपका नाम नंबर वन है। इंदिरा जी ने मुझे दिया था। उसके बाद जब Parliament में आई, मैं राजीव जी के साथ काम कर रही थी, और 84 में जब राजीव जी ओथ ले रहे थे तब हम सब आए थे, तो उनका इलेक्शन हुआ था, शाम को था। तो बहुत कोशिश की, मैं महिला Congress की अध्यक्ष थी, एक पास राज्यसभा के लिए, I mean Rashtrapati Bhavan के लिए, कोई नहीं दे रहे थे, सबके पास गई, मांगा, बोला कि छोड़ दो। मैं शाम को पूरी फैमिली मैंगलोर में थी, मैं ये मीटिंग के लिए आई थी, छः बजे की फ़्लाइट से जाने वाली थी वापस मुंबई को, to be at home for new year. It was thirty first of December.
जी।
तो घर गई और सोई कि पास नहीं है तो छोड़ दो, मैं क्या करूं। बार बार फ़ोन आता रहा, ये महिलाएं मुझे फ़ोन करके, एक पास दे दो दीदी, हम आए हैं केरला से, यहाँ से वहाँ से, हमको तो जाना है स्वेरिंग इनके लिए। मैंने बोला मेरे पास नहीं है तो तुमको कैसे देंगे? बोले कि आपको कैसा हो सकता है कि आपको नहीं मिला, हमको भी साथ में ले जाइए। मेरे पास कुछ नहीं था। Then I stop picking up the phone. तो तीन साढ़े तीन बजे को फ़ोन चलता रहा चलता रहा, मैं उठा नहीं रही थी। फाइनली मैंने बोला ये कौन है इतने बार फ़ोन करे करके उठाया। तो बोला कि क्या कर रही हो? मैंने बोला सो रही हूँ। सो रही हो? What are you doing at home? So I said I have no pass. I said कौन बोल रहे हैं? He says you can't recognize me? Rajiv ji. I am Rajiv. I said कोई पास नहीं देता है तो हम क्या करेंगे? बोले कि पास की ज़रूरत नहीं है, तैयार होके राष्ट्रपति भवन आ जाओ। नहीं बोला कि क्या बना रहे हैं, किसके लिए। मैंने बोला पास के बिना। बोले कि आ जाओ, पास की ज़रूरत नहीं है, चलो। और फ़ोन नीचे डाला।
तो मुझे पता नहीं था कि किसके लिए किसको बोलो, मैं अकेली थी घर में। I rang up my brother की गाड़ी लेके मुझे राष्ट्रपति भवन एक ड्रॉप दे दो, मुझे बुलाया है राजीव जी ने, पता नहीं किसके लिए, किसी को मत बोलो, बोलो कि किसके लिए बुलाएंगे राष्ट्रपति भवन को, पागल हो, तैयार हो जाओ। My brother took me, they wouldn't let me go in because I had no pass. Finally I had to say मुझे बुलाया है इसके लिए आई हूँ, तो उन्होंने फ़ोन करके मुझे अंदर छोड़ा। पीछे जाके बैठी राष्ट्रपति भवन के हॉल में, अशोका हॉल में। किसी ने कुछ नहीं बोला था मुझे, मैं कैसे कहाँ जाऊँ, लास्ट सेकंड रो में कोई सीट थी, जाके बैठी। थोड़ी देर के बाद अरुण नेहरू ऊपर नीचे चल रहा था, उन्होंने मुझे देखा, बोला कि यहाँ क्या कर रही हो तुम? तो मैंने सोचा कि क्या बात है, क्यों? मैंने बोला सीट थी बैठी हूँ। बोली कि तुम्हारी सीट आगे है, जाओ। तभी तो मुझे पता लगा कि मुझे मंत्री बना रहे, तब तक किसी ने बोला ही नहीं था। और अभी Governor भी, मैं घर में थी, सो रही थी, दोपहर को लगभग साढ़े तीन बजे मोबाइल रिंग हो गया, उठाया, says, who is it now? Margaret, I have sent your name to Rashtrapati Bhavan for governorship. And I became a governor after that. तो इसके लिए कभी मैंने बोला है कि जब सोती थी तब कुछ हुआ, पता नहीं कुछ होना है तो मुझे सोता ही, सोते ही रहना पड़ेगा।
यूं तो Rajasthan की बहुरंगी संस्कृति दुनिया भर में मशहूर है, लेकिन यहाँ की चुनौतियां भी कम नहीं हैं। Rajasthan के विकास और सामाजिक सरोकारों को लेकर यहाँ की राज्यपाल बेहद संवेदनशील हैं। संसार की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखलाओं में से एक अरावली की गोद में बसे Rajasthan का जन्म 1 नवंबर 1956 को हुआ। पाकिस्तान सीमा से सटा Rajasthan आन, बान और शान के लिए जाना जाता है। यहाँ के ऐतिहासिक किले और महल शानदार विरासत के साथ उनकी वीर गाथाओं की याद दिलाते हैं। दुनिया भर से सैलानी इस विरासत को देखने हर साल आते हैं। दूर दूर तक फैला रेत का समंदर और रेगिस्तानी संस्कृति उन्हें बार-बार खींच लाती है।
यहाँ का हस्तशिल्प, भित्तिचित्र, रंगारंग परिधान और संगमरमर पूरी दुनिया में मशहूर है। पोखरण में परमाणु परीक्षण के ज़रिए भारत ने पहली बार दुनिया को अपनी ताकत का एहसास इसी राज्य से कराया था। क्षेत्रफल में भारत के सबसे बड़े इस राज्य की अपनी चुनौतियाँ भी हैं। साल भर पहले Margaret Alva ने Rajasthan के राज्यपाल का पद संभाला था। Rajya Sabha Television से बातचीत में Margaret Alva ने इस राज्य की समस्याओं पर बेबाकी से बात की।
बहुत सालों से मैंने यहाँ काम किया है, क्योंकि मैं जब महिलाओं की मंत्री थी राजीव जी के सरकार में, तब यहाँ एक बहुत बड़ा कार्य हुआ था, कहूँ तो सती का। और उसके बाद वो कानून लाया और उसके कारण हम लोगों को आके यहाँ बहुत कुछ काम करना पड़ा। गांव-गांव में घूमी हूँ, मोबिलाइजेशन महिलाओं का, विडोज होम्स प्रारंभ किए। तो गांव-गांव में मुझे आज भी आ, बहुत सी महिलाएं आती हैं, बोलती हैं कि मैडम आप तो Governor हैं, पर हम तो महामहिम नहीं बुलाएंगे, हम अभी भी दीदी बुलाएंगे आपको, क्योंकि पुराना संबंध रहा है।
ये बात आप पच्ची, करीब करीब 25 बरस पहले की कर रही हैं। इन 25 वर्षों में जब आप आज राज्यपाल के तौर पर हैं तो Rajasthan कितना बदला है?
एजुकेशन के फील्ड में, महिलाओं के अधिकार के फील्ड में और इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत फ़र्क पड़ा है। आ, Rajasthan को मैं कहूँ तो रेत की एक राज्य बोलते थे, डेजर्ट स्टेट। आप देख लीजिए, देश के लगभग 10% ज़मीन हमारी है Rajasthan की, पॉपुलेशन लगभग 7% देश की, पर पानी जो हमें है देश का 1.12% है। तो पानी की बहुत कमी है। पर अभी जब से इंदिरा गांधी कैनाल चलती है, यहाँ पे पानी आ रहा है, जो डेजर्ट एरियाज थे वो अभी ग्रासलैंड्स बन गए हैं। और बाड़मेर में, जैसलमेर में अभी आ, आ, पेट्रोलियम क्रूड ऑयल का तो प्रोडक्शन चल रहा है। It is one of the largest oil fields, I think the largest oil field in the country on land. अभी तो नेचुरल गैस का भी एक्सप्लोरेशन करके उसका प्रोडक्शन शुरू प्रारंभ हुआ है और बहुत से हमारे डिस्ट्रिक्ट्स में ये डिपॉजिट्स बहुत हैं। तो what I am saying is the rural areas में अभी इंडस्ट्री, इन्वेस्टमेंट ये आ रहा है, अभी बहुत से जॉब्स क्रिएट हो जाएंगे और तस्वीर बदल रही है।
जी, आप तमाम सोसाइटी के तमाम क्लासेस से, वर्गों से जुड़ी हुई हैं, महिलाओं से आप जुड़ी हुई हैं, स्टूडेंट्स के साथ आप जुड़ी हुई हैं। मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपकी नज़र में एक Governor का, राज्यपाल का और जनता का सीधा रिश्ता क्या है?
Constitution has put a Lakshman Rekha round the Raj Bhavan. जो मेरा काम है वो मैं करूँगी, पर Raj Bhavan gates are open to anybody who wants to come. Phone करते हैं, मैं हफ्ते में लगभग 100 से ज़्यादा लोगों से मिलती हूँ जब मैं Jaipur में हूँ। सरकार चलाना सरकार का काम है, government departments, programs, thing, but the governor's role is to advise, to help and to see that the government performs in a way that the people are served. Governor is essentially an advisor, is essentially a counselor, friend, philosopher and guide जो बोलते हैं। ये काम मैं कर रही हूँ। जहाँ कोई प्रॉब्लम है मैं तुरंत इसके ऊपर एक्शन लेती हूँ। I ask that action should be taken and the government follows.
एक बात इन दिनों जो आमतौर पर कही जाती है और कुछ प्रदेशों में या राज्यों में स्थितियां साई भी हैं इस तरह की, कि जो विधानसभा के जो सत्र होते हैं, धीरे-धीरे उन सत्रों में या उनके दिनों में या उनके काम के घंटों में कमी आ रही है। क्या ये चिंता की बात है?
This is very true and this is very disturbing. मैंने भी बोला है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनली मिनिमम डेज होना चाहिए वो उस उन दिनों को चलाना बड़ी ज़रूरी है। दो तीन दिन का चलाते हैं, दस आ, पास करते हैं कोई कानून, हर असेंबली में ये हो रहा है।
क्योंकि छोटे सत्रों में ये तो होता है कि कोई विधेयक पे बात हो गई, पास हो गया, लेकिन जो राज्य के टोटल डेवलपमेंट में जो चीज़ों पर डिस्कस होना चाहिए, डिबेट होनी चाहिए,
हाँ, डिस्कशन होता ही नहीं, Parliament में नहीं होता है तो यहाँ कैसे होगा? असेंबली देखिए, Parliament में आप देख रहे हैं everything is tied up in conflict between opposition and government.
वो, वो एक चिंता की बात है।
It has to be uh, a negotiated if I may say so, program of work in Parliament. तो सबको जब बैठते हैं बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में और सब मान लेते हैं, उसके बाद हाउस में अगर हंगामा करेंगे तो बिल्स कैसे डिस्कशन करके पास हो सकते हैं? जो अर्जेंट है वो ऐसे वॉइस वोट से तो पास करवाते हैं, which is I think not a happy trend.
Rajasthan पर कोई बात तब तक पूरी नहीं हो सकती जब तक यहाँ के कल्चर के बारे में बात ना हो, यहाँ के कलर्स के बारे में बात ना हो, यहाँ के म्यूज़िक, पेंटिंग्स और लोगों की जो सॉफ्ट दिलचस्पियाँ हैं उनके बारे में बात ना हो। आप कहाँ तक से आप, आपका रसद है?
देखिए, Rajasthan is a state of wide variety. Aravalli mountains हैं, वहाँ डेजर्ट है, यहाँ डेजर्ट में इंदिरा गांधी कैनाल में पानी बह रहा है। उसके साथ साथ there is the royal picture of Rajasthan combined with our beautiful villages where people are not bothered about what is happening in Jaipur or Jodhpur or Jaisalmer. People are so happy with their culture, their tradition, and their music and dance. By and large, Rajasthan is a vibrant state.
हमारे लोकतंत्र की हिफाजत करने में संसद ने बड़ी भूमिका निभाई है। इसी वजह से बीते बासठ बरस में हमारे लोकतंत्र की धाक सारी दुनिया में जमी है। श्रीमती Margaret Alva लंबे समय तक इसी संसद का हिस्सा रही हैं और उनके अनुभव और ज्ञान का फायदा अनेक अवसरों पर देश को मिला है। भले ही Margaret Alva अचानक सियासत में आई हों, लेकिन उनकी राजनीतिक पारी बेहद दिलचस्प और गंभीर अनुभवों से भरपूर रही। संसद की गरिमा और उसके अधिकारों की रक्षा को लेकर वो संवेदनशील हैं। Rajya Sabha Television के साथ बातचीत में उन्होंने संसद की सार्थकता पर जोर दिया।
Debates house में जो होते थे, वाजपेयी जी थे, प्रकाश वी शास्त्री थे, और भूपेश गुप्ता जी थे, चंद्रशेखर जी थे, मोहन दारिया, you know stalwarts. और उनके भाषण सुनने के लिए हम लोग एक मिनट हाउस को नहीं छोड़ते थे। मैं आई बैक बेंचर थी, लास्ट बेंच में हम चार थे, आ, हिंदू, मुस्लिम, एक सिख और एक ईसाई, तो हमको सेक्युलर बेंच बुलाते थे। हम बिल्कुल लास्ट बेंच में थे, पर मैं कभी हाथ में रूल बुक और जो गाइडेंस होता है Parliament का, उसको हाथ में रख के बैठती थी। बहुत कुछ चर्चा होती थी, भाषण होते थे, इतने अच्छे इंटेलेक्चुअल डिबेट्स होते थे। वो मुझे लगता है आजकल बिल्कुल ख़त्म हो गए।
तो ये संसद के साथ आपका रिश्ता कैसे शुरू हुआ?
देखिए, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं politics में आ जाऊंगी या Parliament पहुंच जाऊंगी। मैं तो बिल्कुल शादी होके Delhi में जब 64 में आई थी, आ, मैं तो एक पॉलिटिकल फैमिली में आई। आ, मेरी मदर इन लॉ Rajya Sabha की डिप्टी चेयरमैन थी और मेरे फादर इन लॉ लोकसभा के सदस्य थे। आ, उनका ये डिस्टिंक्शन रहा कि वो तो देश में पहला कपल था Parliament में। नेहरू जी ने दोनों को लाया था, एक लोकसभा में एक Rajya Sabha में। और कहूँ तो फ्रीडम मूवमेंट भी दोनों साथ में थे, जेल में थे, तो इसके लिए नेहरू जी को उनके ऊपर बहुत प्यार था। 69 में अचानक मेरे मदर इन लॉ का डेथ हुआ, देहांत हुआ। आ, पता नहीं क्या हुआ, उसके बाद मेरे ऊपर बहुत प्रेशर आ गया कि उन्होंने इतना काम किया था, Congress में थे, तो तुमको तो फैमिली ट्रेडिशन को तो आगे ले जाना है, बहुत कुछ प्रेशर आया था। तो बेंगलुरु गई, मेंबर बनी और उसके बाद इन्वॉल्वमेंट शुरू हो गया।
आपने, आप फॉरेन मिनिस्ट्री की स्टैंडिंग कमेटी में भी थी, जहाँ तक मुझे याद आता है टूरिज्म डिपार्टमेंट की मिनिस्ट्री में थी। इन कमेटियों के जरिए जो आपकी जो जी एन जी
एनवायरनमेंट में थी, बहुत कमिटीज़ में, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग में पार्टी स्टैंडिंग कमेटी की चेयरमैन थी। बहुत कुछ काम किया है मैंने दूसरे दूसरे कमिटीज़ में।
तो आपको याद आता है इन कमेटियों की रिकमेंडेशंस की वजह से कुछ Parliament ने कुछ चेंज किया हो या सरकार ने अपने कुछ तौर तरीकों में बद
देखिए, पुराने कमिटीज़ में वो बात दूसरी थी, स्टैंडिंग कमिटीज़ नहीं थे ना till the nineties, they were consultative committees.
ji ji nineties.
Consultative committees में it was just a discussion on different subjects, we gave our views. इसका फॉलोअप ज़्यादा होता नहीं था, एक एक कोई सवाल उठाते थे और उसके बाद आया कि एक एक टॉपिक को लेके कंसल्टेटिव कमेटी में डिस्कस करो, तब तो कुछ Meaningful discussions began to take place. अभी standing committees are very powerful. वो स्टैंडिंग कमिटीज़ में जो अमेंडमेंट्स किए जाते हैं, जो सवाल उठाए जाते हैं, उसको तो मिनिस्ट्री को और Parliament को मानना पड़ता है। बहुत से अमेंडमेंट्स आते हैं through the standing committees, and I feel that in the standing committees जहाँ मैंने काम किया है, एक सबसे बड़ी बात है उधर अभी जो मैं देखती हूँ वो पार्टी लाइंस में डिवाइड हो रहे हैं। ये नहीं होता था। It was always by consensus. जहाँ भी कोई डिफरेंसेस हो, बैठ के चेयरमैन के साथ बात करके कंसेंसस रिपोर्ट्स निकालते थे हम। अभी तो वो भी बदल गया। Standing committees also are divided along party line.
कब कई बार ऐसे भी लगता है कि सिविल सोसाइटी का एक वर्ग, एक क्लास कानून बनाने का काम अपने हाथ में अगर लेना चाहेगा।
यही मैं बोलना चाहती हूँ कि कानून को पेड़ के नीचे बैठ के या एक धरना में बैठ के India गेट में नहीं बनाना है। You see, legislation is something which affects the life of the people, of the entire country, not only of a group sitting at India Gate or sitting at Jantar Mantar.
ji.
There has to be much more inputs, thinking processes that have to go into lawmaking. कानून बनाने की एक तरीका होती है।
जी।
ड्राफ्ट लेजिस्लेशन आता है, स्टैंडिंग कमेटी को जाता है, वापस आता है, डिस्कशन होता है, वोटिंग होता है। आजकल मैं हैरान होती हूँ, डिस्कशन के बिना दस मिनट में दस बिल भी पास होते हैं असेंबलीज में, Parliament में, विदाउट एनी डिस्कशन।
जो मेरा आखिरी सवाल है कि आपने दुनिया भर में घूमा है, देखा है, भारतीय लोकतंत्र और भारत की संसद को लेकर के दुनिया भर में धारणा क्या है, इमेज क्या है हमारी?
देखिए, India is very respected. We are the, we are the largest democracy in the world. We are just sixty years old. अभी देख लीजिए, भाषाएं, दूसरे दूसरे धर्म, दूसरे दूसरे, अ, क्या कहें, कास्ट कॉम्बिनेशंस, दूसरे दूसरे इश्यूज को लेके we have been able to hold the country together. हमारे साथ जो आज़ाद हुए, most of those countries have gone off democracy, manage नहीं कर पाए, कई मिलिट्री डिक्टेटरशिप्स आए, कहाँ और कुछ आए, लड़ रहे हैं टू रिस्टोर डेमोक्रेसी। आम जनता तैयार करती है कि बदलाव लाना है, तब बदलाव लाते हैं। This is the strength of Indian democracy, and India is respected as a developing country which is solving problems through elections, democratic processes, and where the people have a voice.
तो ये थी Rajya Sabha Television की खास पेशकश Mahamahim Rajyapal. आज की इस कड़ी में हमने आपकी मुलाकात कराई Rajasthan की राज्यपाल श्रीमती Margaret Alva से। अगले एपिसोड में फिर हम चलेंगे किसी नए राज्य में और आपकी मुलाकात कराएंगे वहाँ के Mahamahim Rajyapal से। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।